तुसकार आप देख रहे हैं टाइमस नीज और मैं हूँ आपके साथ छवी MIG पुलिस ने दो सूद खोरों के खिलाफ केस दर्च किया है आरोपियों से एक बच्चे के उपचार के लिए परिवार ने रुपए उधार लिये थे दो सास लगातार ब्याज भी भर रहे थे लेकिन परिवार दो माहा से रुपए देने में चूका तो सूद खोरी के मामने में केस दर्च किया है प्रिवता ने अपनी शिकायत में पुलिस को बताया कि प्रमोद बामने से 30 जनवरी 2020 को उधार के रूप में 7 प्रती रुपए से एकड़ा के हिसाब से 1 लाख रुपए नगट लिये थे अक्टुबर 2020 तक 50,000 रुपए नगट के रूप में अदा किये थे और बचे हुए 50,000 और उसका ब्याज बचा था लेकिन प्रमोद बामने अब 4 लाख रुपए की मांग कर रहा है और आए दिन प्रमोद के द्वारा भेजे गए बसंद गायकवार उर्फ बबली दुकान पर आकर धंकाता है और दुकान और घर पर कब्जा करने की बात करता है पीरिद गिता के पती ने बताया कि इस उत्खोरों से पोते के लिए करज लिया था जब वो पैदा हुआ था तो उसके प्लेट लेट कम थे जिसके बाद उसका उपचा चल रहा था करीब 2,00,000 रुप ठीक नहीं होने के चलते वो ब्याज नहीं भर पाए इसके बाद सूथ खोर लगतार दबाब बना रहे थे गीता ने बताया कि बसंत के यहां बच्चे नहीं हैं उसने कहा था कि रुपए मत दो लेकिन पोते को दे दो वो उसे गोद ले लेगा रुपए भी भूल जाएगा परिवार के लोगों ने इस बात से इंकार किया तो सूथ खोर द्वारा परिवार पर दबाब डाला गया मोबाइल बंद कर फरार हुए सूथ खोर प्रमोड टेलर निवासी अब मेटकर नगर पर पहले भी सूथ खोरी के आरोप लग चुके हैं 2018 में भी उसका मामरा थाने पहुँचा था पुलिस के मुताबिक प्रमोड और बसंत ने गीता के घर और दुकान के दसवेच उठाने में जम्मा कराने को कहा था लेकिन वो नहीं आये पुलिस के प्रक्रण दर्च करने के बाद से दोनों सुथ खोर फरार है जिनकी तलाश में पुलिस जोटी हुई है इसमें फडियादी जो है वो गीता सिंगले करके हैं जो हमारी ठाना शेक में ही रहती है वो नहीं रिपोर्ट लिखाई कि उन्हों इतने मौत बामने नापकी रिक्ती से एक लाख रिपर रहें दी जाता इसका साथ हजार रुपए उनमा ब्याज दे रहें थे और अब तक पचास जार रुपए भी ब्याज दे चुकी है इसके बावजूत ही वो उनको परिशान कर रहें गांभी दे रुपए उनसे जान इसे माहने की धंगी दिया इस संबा निफार में जो है जो सो चौरांबे पांट उशे चौँटीस ता इम्मत इवदेश दे में परिणीयों का संवशन दीन इन 1937 की धारा की और चार लगागर पर इंद कारवाई की गई है और अपका पुझीबत दिया इसमें की आरोती है क्या शिकायत की अपने फाने पर शिकायत यह करी थी कि मैं दुकान पर रहा और मैंने पर बहुत बामने और बश्तन काहिक वाड़ से एक लाग रुपर लिया था दो जास सु walked लुपर सेक्ड़ सेक्ड़े में लिया था उसके अक्तुमर तक मैंने साइच जार रुप'RE करताई माँ उसका ल्याद दिया उसकेड़ gugg जा नहीं पचछा में मुलमे से जमा कर मैं से जमा कर दिया उसके और मैं उसके तो मैं साड़े पीन ख़՞त गर गैर हुए प्रमुत बामने है तेलर की दुकान अब टकना करते गाई पेषा उससे लिया दिलाया हुई कि और कुछ ने जैए इस रोप्र बाफ ने वहां पर्मपांड बाब ने से बात करें तो मैंने बोला यार इसा पर्दो अपर आया तो मैंने बोला यार इक्ता देदिया एक लाग उन कतर अज़ार उपर में बाकी ओड़ दे दुआ जो भी ये तुमारा मना नहीं कर रहा हूं सीघॡ़ भी पिलाए गया विला तो उनने बला mistakes looking अगलाब के ही वज में मेरे मकान शीड़ रोटर दो स्ताम YouTube तो फोटू और उसका जानाम एक मेरी ब्लेड गाड़ी है उसका रेजिस्टेंशन यह गिर्वी रखे था अच्छा यह फिर यह कौन है गेंग्स्टर जिसका नाम ले रहा था यह तो वो तो इसा ही बोले मैं पंशी प्रेस की काल्चर सिर्म ले रहा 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 था वो किसका न और नहीं रहा था याँ खिसका नाम आ वां रहा है तो बैक खिसका शिथा डमने के सामने के सामने की परमात दामने बुला तो उनने पूछा, ताब न बुले ये दोनों को जानतों, पर में अबाम ने को अंदर कर दिया था उनने, तो बुले कि नहीं मैं इनको नहीं जानता। अचा ये बदाओ, ये बच्चे वाली क्या बात है। बच्चे वाली ये थी सर, उसके लड़का नहीं था, बसन गयवाड़के, तो वो सेमेन से मेरे पीछे पड़ा वाता। क्या? मेरी क्या बहु सांत हो गई थी, ओ लड़के के लिए मैंने पेशा लिया था, उसके लाज के लिए, तो अगर तू पेशा नहीं दे रहो हो, बोले काम कुरे लड़के को हमको ते रहो, और तुमार को तो चार लाग रुप और दे रहता हूं मैं अच्छा, मैं दो साल का लड़का से तो वागी कम पड़ गए था तो इससे लिए ते नहीं कहने था। इनसे लिए था कांड़ कोई था था, तो गोलो लोग धमकार ही था था? और नहीं देने पर बच्ची की बात कर रहे तो और मकान दुकान दोनों खाली करते हैं अच्छा, आपको परीचेज़ देखिए अब आपके मुबाइल और स्माथ टीवी पर लाइब प्लें स्टोल से दाउन्लोड करें टाइमस्माथ टीवी आप